Hello students, welcome to Adl Pharmacy YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने D pharma course complete कर लिया है तो आप कौन-कौन सी जॉब्स पा सकते हो। साथ ही आपको बताएंगे कि डी फार्मा करने के बाद क्या-क्या Scope होते हैं और ये भी बताएंगे कि आफ्टर that D pharma के आप अपना मेडिकल स्टोर कैसे खोल सकते हो। तो वीडियो को आपको लास्ट तक जरूर देखना है, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है डी फार्मा के स्टूडेंट्स के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर समय-समय पर Pharmacy से रिलेटेड अपडेट आपको मिलती रहती है। तो चलिए जानते हैं कि आप डी फार्मा करने के बाद क्या-क्या कर सकते हो। देखिए, जैसे कि आपको पता होगा कि डी फार्मा Pharmacy का एक डिप्लोमा कोर्स है जो दो साल का होता है। फाइनल एग्जाम देने के बाद आपको थ्री मंथ की इंटर्नशिप का फॉर्म मिलता है, जिसकी इंटर्नशिप में आपको तीन महीने की ट्रेनिंग पूरी करनी होती है। ये ट्रेनिंग आपको अपने स्टेट से ही करनी होती है। इसके बाद आपको कॉलेज से अपने फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर की मार्कशीट कलेक्ट करके आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद जब आपको अपना लाइसेंस मिल जाता है, तब अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है, that example इतना कि आप अपना एक मेडिकल स्टोर ओपन कर सको, तो अगर आप चाहो तो आप अपना खुद का एक मेडिकल स्टोर ओपन कर सकते हो। देखिए, ये तो हुई फर्स्ट चॉइस। अगर आपका लाइसेंस वगैरह जल्दी ही आ जाता है तो आप अपना खुद का मेडिकल स्टोर खोल सकते हो। लेकिन मेडिकल स्टोर के अलावा भी डी फार्मा करने के बाद और भी कई ऐसे Scope हैं जिन्हें आप पा सकते हो। तो चलिए जानते हैं कि उन जॉब्स के बारे में जो आप डी फार्मा करने के बाद पा सकते हो। देखिए, सबसे पहले आपके पास फर्स्ट ऑप्शन होता है खुद का बिजनेस करने का। तो डी फार्मा करने के बाद आप मेडिकल स्टोर खोल सकते हो, रिटेल या फिर होलसेल स्टोर आप खोल सकते हो। दूसरा ऑप्शन है आपके पास जॉब इन रिटेल और होलसेल ड्रग स्टोर। देखिए, आप रिटेल स्टोर या फिर होलसेल स्टोर में भी वर्क कर सकते हो एज ए डिस्पेंसिंग के रूप में। और तीसरा ऑप्शन है आपके पास गवर्नमेंट में फार्मासिस्ट जॉब। हर साल गवर्नमेंट बहुत सी फार्मासिस्ट के लिए वैकेंसी निकालता है जो गवर्नमेंट फील्ड के अंडर आती हैं। और चौथा ऑप्शन है आपके पास किसी फार्मासिस्ट कंपनी में एज ए फार्मासिस्ट के रूप में आप वर्क कर सकते हो या फार्मासिस्ट असिस्टेंट की जॉब आप पा सकते हो। और पांचवा ऑप्शन है आपके पास मार्केटिंग जॉब, जैसे एमआर यानी कि मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव या मेडिसिन की डिलीवरी या फिर फार्मास्यूटिकल कंपनी में बिल पेमेंट कलेक्शन की आप जॉब पा सकते हो। छठा ऑप्शन है आपके पास इंडस्ट्री जॉब, जिसमें आपको फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में पैकेजिंग, डिस्पेंसिंग और असिस्टेंट वर्किंग की जॉब आपको मिल जाती है। तो देखिए, अगर आपने डी फार्मा कोर्स कर लिया है या फिर आप डी फार्मा कोर्स करना चाहते हो तो आपको आफ्टर that D pharma करने के बहुत सी ऐसी जॉब है जो आप पा सकते हो। भारत के अलग-अलग राज्यों में समय-समय पर गवर्नमेंट फार्मासिस्ट की जॉब निकलती रहती है। जैसे अभी आईटीबीपी फार्मासिस्ट की जॉब निकली हुई है। एएसआई फार्मासिस्ट की जॉब में आप आवेदन कर सकते हो। इसके लिए डी फार्मा कोर्स रिक्वायरमेंट है। अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो तो आप इसमें ट्राई कर सकते हो। तो गाइस, कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। और Pharmacy से रिगार्डिंग अगर कोई डाउट हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो और अपना डाउट को क्लियर कर सकते हो। और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।